नमस्कार किसान भाइयों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel farming management में। किसान भाइयों, जैसे कि सुबह का समय है और सुबह बज रहे हैं लगभग आठ, मैं आया हूँ अपने खेत पर। तो किसान भाइयों, आप देख सकते हैं ये लगभग तीन बीघे का एक प्लाट है और यहाँ पर आप लहसुन देखेंगे काफ़ी अच्छी खड़ी हुई है। लेकिन किसान भाइयों, यही हम गलती करते हैं कि शुरुआत में हम आके देख के चले जाते हैं। अभी आप देखेंगे कि उधर से मैं आता हूँ, वहीं से देख के चला जाता हूँ, लेकिन जब अपनी लहसुन के अगर मैं एंड में आता हूँ तो आप देखेंगे कि यहाँ पर इस छः सात क्यारों में किसान भाइयों थिप्स का अटैक हो चुका है और इतना भयंकर अटैक हुआ है कि धीरे धीरे यहाँ बढ़ता हुआ उधर जा रहा है। मतलब यहाँ से अटैक हुआ तो धीरे धीरे बढ़ के वहाँ पर जा रहा है। आप देखेंगे वहाँ पर कितनी अच्छी लहसुन खड़ी हुई है। मतलब बिल्कुल भी कोई भाई नहीं बता सकता कि यहाँ पर कोई बीमारी का अटैक हुआ होगा। लेकिन किसान भाइयों, यही हमारी सबसे बड़ी गलती होती है कि जब हमारी लहसुन अच्छी खड़ी होती है वहाँ पर धीरे धीरे बीमारी का फैलना शुरू हो जाता है। मैं आपको अगर बताऊँ तो यहाँ पर जो पत्ते सूखने की समस्या आ रही है किसान भाई, आप देखेंगे काफ़ी ज़्यादा मात्रा में टिप्स ऊपर की सूख रही है, बिल्कुल ही आप देख सकते हैं। तो किसान भाइयों, यहाँ पर हो चुका है थिप्स का अटैक और धीरे धीरे किसान भाइयों पूरा प्लाट कवर कर लेगा, ये मुझे का भरोसा है। आप देखेंगे कि इन पत्तों के बीच में काले काले थिप्स नजर आ रही है। तो किसान भाइयों, इसका समय रहते उपचार करना बहुत ही ज़रूरी है, वरना आपकी लहसुन की हालत ऐसी हो जाएगी। आप देखेंगे कि कहीं कहीं पर जो लहसुन की पत्ते पूरी तरह से सिकुड़ने लगे हैं, क्योंकि इन पत्तों का रस जो थिप्स है, रस चूसक कीटों ने पूरी तरह से चूस लिया है। तो किसान भाइयों, अब आपको बता दें कि इसका आपको इलाज क्या करना है। तो इसके लिए किसान भाइयों, आपको चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक ज़रूर करें और अपने किसान मित्रों के साथ शेयर ज़रूर करें। आप देखेंगे कि आपकी कुछ ज़्यादा मात्रा में पत्ते पीले पड़ रहे हैं, क्योंकि किसान भाइयों इसका पूरी तरह से रस कीटों ने चूस लिया है, जिससे क्या हो रहा है कि जो हमारा उस जो हम लहसुन का पौधा जो भोजन बनाता है उसका ऊपर तक भोजन नहीं पहुंच पा रहा है। ये पत, ये जो थिप्स है किसान भाइयों, यहाँ बीच में ही भोजन को चूस रहे हैं, जिससे पौधा कमज़ोर पड़ रहा है और रोग प्रतिरोधक क्षमता घट रही है, जिसके कारण हमारे लहसुन में jalebi rog और और अनेक बीमारियों का अटैक हो रहा है। जैसे कि कोई इंसान कमज़ोर होता है तो वह ज़्यादा बीमार पड़ने लगता है, क्योंकि उसमें जो पोषक रोग प्रतिरोधक क्षमता उसकी नहीं रहती है। तो किसान भाइयों, इसका समय रहते उपचार करना बहुत ही ज़रूरी है। तो इसके लिए किसान भाइयों आप ले सकते हैं एमिडा का क्लोप्रिड सत्तर परसेंट और फिप्रोनिल अस्सी परसेंट का आप स्प्रे करें, इसका काफ़ी ज़ोरदार रिजल्ट है। तो किसान भाइयों, मैं भी इसका स्प्रे आज शाम को करने वाला हूँ। तो किसान भाइयों, आप यहाँ पर देखेंगे कि काफ़ी डाउन चली गई लहसुन हमारी, और अगर आप वहाँ पर देखेंगे तो काफ़ी अच्छी खड़ी हुई है हरी भरी। तो किसान भाइयों, इसका सब सबसे मेन कारण यही है कि हमारी lahsun me thrips का अटैक हो चुका है और काफ़ी ज़्यादा मात्रा में हो चुका है। और अभी तक किसान भाइयों काफ़ी खर्चा हो चुका है, लेकिन जो मौसम खुला उसके बाद जो धूप निकली, उसके बाद जो थिप्स का अटैक हुआ, उसने लहसुन की जो स्थिति डाउन करी है वो देखने लायक है किसान भाई। आप देख सकते हैं पूरी तरह से पौधा खराब हो चुके हैं और धीरे धीरे डाउनी मिल्ड्यू भी का भी अटैक लहसुन में होने लगा है। अभी लगभग बीस दिन पहले ही हमने दवाई का स्प्रे किया था, लेकिन जैसे ही पाँच दिन निकले और आप लहसुन की हालत आपके सामने देख ही सकते हैं। तो किसान भाइयों, आप भी अपने लहसुन में जाकर ज़रूर देखें। और अगर मैं कंद के साइज़ की बात करूँ तो इस ओर इतना अच्छा पौधा खड़ा हुआ है, तना भी काफ़ी मजबूत है, लेकिन कंद नहीं बना है। तो यही कारण है किसान भाइयों कि जो थिप्स है वह लहसुन का जो रस चूसने का काम शुरू कर दिया है और जो रस है पूरी तरह से लहस जो इन कीटों ने चूस लिया है। तो किसान भाइयों, इसका स्प्रे में आप चाहे तो fangiside भी ले सकते हैं और उसके साथ आप चिपको का ज़रूर प्रयोग करें, क्योंकि किसान भाई जो रस चूसक कीट है वह पत्तों के बीच में चले जाते हैं। जो अगर आप अच्छा वाला चिपको का प्रयोग करते हैं तो वह वह क्या करता है कि अपना जो पौधा होता है उसमें पूरी तरह से वो रस उतर जाता है, फैल जाता है, जिससे कारण आपके थिप्स ख़त्म हो जाते हैं। और यह एक सिस्टमेटिक और कॉन्टैक्ट दोनों तरह का आपको देखने को मिल जाएगा, जिसमें जो सिस्टम मतलब अगर आप लहसुन का जो थिप्स है वह भी मर जाएगा और अगर आने वाले पंद्रह दिन में भी अगर आपके लहसुन में कोई थिप्स अटैक करता है तो उसका भी खात्मा हो जाएगा। तो किसान भाई, उम्मीद है आपको जानकारी पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, चैनल पर नए हो पुराने हो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और अपने किसान मित्रों के साथ जानकारी जरूर शेयर करें। और अपने लहसुन में आप चारों तरफ घूम के जरूर देखिए कि कहीं किसी बीमारी का अटैक तो नहीं हुआ है। अभी तक तो किसान भाइयों जो मेन समस्या देखने को मिलेगी वो आपको थिप्स की देखने को मिलेगी। तो किसान भाई वीडियो करते समाप्त, जुड़े रहिए।